हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है नरेंद्र और मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Account Sure Solution में। आज का जो अपना टॉपिक है, अपने सब्सक्राइबर है आलोक माहेश्वरी, दिल्ली से हैं। इनका कमेंट आया था Whatsup Group पे। इनका कमेंट था कि सेल्स इनवॉइस में Short narration कैसे अनेबल करें, क्योंकि पार्टी लेजर में Short narration का कॉलम भी आता है। तो इनका कमेंट मैंने पढ़ा और मैंने Busy Software में पूरी अच्छी तरह से सर्च किया, लेकिन Busy Software में सेल्स इनवॉइस में Short narration का कोई ऑप्शन नहीं है। लेकिन इनकी जो प्रॉब्लम है कस्टमाइज करके मैंने बनाया है। तो ये चाहते हैं कि इनके पास जो लॉन्ग narration का ऑप्शन है इसका उपयोग नहीं करना चाहते, ओनली Short narration का उपयोग करना चाहते हैं, वो भी सेल्स इनवॉइस में। आप जानते हो कि जैसे आप किसी भी पार्टी का Statement अगर निकालते हो तो उसमें long narration and short narration का ऑप्शन आता है। आज का जो अपना टॉपिक है सेल्स बिल में Short narration कैसे लिखें। Busy Software में ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है, लेकिन मैंने इसका जो फॉर्मेट है कस्टमाइज करके बनाया है। सेल्स बिल में Short narration Add करने के लिए आपको ये स्टेप फॉलो करने हैं, किस तरीके से आपको कॉन्फ़िगरेशन करनी है, स्टेप बाय स्टेप आपको ये समझना है। फर्स्ट जो अपना पॉइंट है, वाउचर सीरीज कॉन्फ़िगरेशन में ऑप्शनल फील्ड में Short narration फील्ड Add करना है। सेकंड जो अपना पॉइंट है, इसके बाद आपको बिल बना के देखना है, आपके पास ऑप्शन आ जाएगा, उसमें आप जो भी लिखना चाहो वो आप Add कर सकते हो। थर्ड नंबर जो अपना पॉइंट है, लेकिन आप जैसे बिल का प्रिंट आउट निकालोगे तो उस बिल के प्रिंट आउट पे Short narration जो आपने Add की है वो भी प्रिंट आउट होके निकलेगी। तो जैसे आप देख सकते हो कि आप जैसे बिल का प्रिंट आउट निकालोगे, आपने Short narration Add करी है, तो इस तरीके से आपके बिल के प्रिंट आउट पे भी वो प्रिंट होके निकलेगी। अगर आप चाहते हो कि इस ये जो Short narration है आप नहीं चाहते कि आपके बिल पे प्रिंट आउट होके निकले, तो आप इसको हटा सकते हो। इसको कहाँ से आपको हटाना है ये आपको समझना है। अगर आप बिल के प्रिंट आउट पे Short narration Print नहीं करना चाहते हो तो आप इसको हटा सकते हो। हटाने के लिए आपको ऑप्शनल फील्ड हटाना है। कहाँ से हटाना है, ये जो वाउचर ऑप्शनल फील्ड जो प्रिंटिंग जो ऑप्शन है, इसमें मैंने जो ऑप्शनल फील्ड क्रिएट किया था, तो इसमें आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे जो प्रिंट का जो ऑप्शन है ये यहाँ पे टिक मार्क हो रहा है और जैसे ही मैं यहाँ से टिक मार्क हटा देता हूँ, हटाने के बाद इसको सेव कर देता हूँ, आपके बिल पे प्रिंट आउट होके नहीं निकलेगा। तो इस तरीके से आप हटा सकते हो। और जो अपने सब्सक्राइबर थे उनका क्वेश्चन था कि पार्टी के Statement में Short narration Print कैसे करें, ये तो इस तरीके से आप Print कर सकते हो। उनका जो क्वेश्चन था उसी के हिसाब से मैंने इसको कस्टमाइज़ किया है। आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे जैसे मैंने एग्जाम्पल के लिए जो लिखा है कि ये जो मेरा सेल्स का इनवॉइस है और इसमें आप Short narration देख पा रहे हो कि ये मैंने कस्टमाइज़ करके बनाया है। तो ये पचास सी बी जो मैंने इसका प्रोडक्ट का नाम लिख रखा है और इसमें जो अट्ठारह पाँच का जो बिल है इसके अंदर 500 केजी जैसे बेसन जो भी गया है वो मैंने लिख रखा है। तो आप Short narration में Add कर सकते हो, जो भी आप आपके हिसाब से Add करना चाहते हो वो आप Add कर सकते हो। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और चैनल को ज़रूर Subscribe करें। More Information के लिए आप Whatsup Group Join कर सकते हो और Telegram Group Join कर सकते हो। ग्रुप में एंट्री होने से पहले आपको चैनल ज़रूर Subscribe करना है। ग्रुप में मेंबर तो बढ़ रहे हैं लेकिन सब्सक्राइबर टेन परसेंट बढ़ रहे हैं, तो थोड़ा ज़रूर आप ध्यान दें। तो ले चलता हूँ मैं अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पे। मैंने मेरा Busy Software ओपन कर लिया है। अब मैं स्टेप बाय स्टेप मैं आपके लिए बता देता हूँ कि आपको आपकी जो सेल्स इनवॉइस है उसमें Short narration कैसे Add करनी है। तो फर्स्ट में आपको एडमिनिस्ट्रेशन पे आपको क्लिक करना है, कॉन्फ़िगरेशन पे आपको क्लिक करना है, वाउचर सीरीज कॉन्फ़िगरेशन पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे सेल्स पे आपको क्लिक करना है। सेल्स पे क्लिक करने के बाद अगर आपने जो भी आपकी सीरीज बना रखी है, मेरे पास एक सीरीज बनी हुई है, मैं इसी में ही चाहता हूँ कि मेरी जो पार्टी का जो बिल बनेगा, बिल में Short narration का ऑप्शन आ जाए, वो मैं जो पार्टी का Statement निकालना चाहता हूँ उसमें वो narration का प्रिंट आउट निकल जाए। तो इस पे आपको जैसे आप मेन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे वाउचर कॉन्फ़िगरेशन पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करते हो तो ऑप्शनल फील्ड के नाम से जो आपका ऑप्शन है इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको कर देना है वन। आपको यहाँ पे कौन सा ऑप्शन Add करना है वो आपको लिखना है। जैसे मुझे Short narration लिखना है, Short narration मैंने लिख दिया है। इसके बाद जैसे आप टाइप पे क्लिक करोगे तो यहाँ जो Short narration लिखना चाहते हो तो आप किस में चाहते हो, यानी मैं टेक्स्ट में चाहता हूँ। और यहाँ पे अगर आप डाटाबेस अगर मेंटेन करना चाहते हो तो यहाँ से वाई कर सकते हो। मैं इसको नो कर देता हूँ क्योंकि किसी भी पार्टी के जो भी आप उसकी narration एंटर करोगे तो सेम नहीं लिखोगे, तो मैं यहाँ से इसको नो कर देता हूँ क्योंकि हर पार्टी के बिल में आप कुछ अलग Add करना चाहोगे तो इसको आपको नो रखना है और यहाँ से इसको कर देना है सेव। सेव कर देने के बाद इसको कर देना है सेव। आपने एक ऑप्शन, नया ऑप्शन Add कर लिया है। इसके बाद मैं किसी भी पार्टी के नाम से एक बिल बना के आपके लिए बता देता हूँ।
कि मेरी जो पार्टी है जगदम्बा, मैंने एंटर किया। एंटर करने के बाद जैसे मैं इसको एक कंप्यूटर का बिल, दो कंप्यूटर का मैं बिल बना देता हूँ और यहाँ पे जैसे मैं एंटर करूँगा तो मैंने जो narration का, Short narration का जो ऑप्शन ऐड किया था ऑप्शनल फील्ड में, Short narration का ऑप्शन आ चुका है। और मैं यहाँ पे जो भी लिखना चाहूँ, जैसे मैंने दो कंप्यूटर मैंने लिख दिए हैं और इसके बाद कर दिया है मैंने एंटर। जो भी सेटलमेंट करना चाहते हो, जो सेटलमेंट कर सकते हो, जैसे इस पार्टी का क्रेडिट का बिल है या बैंक में पैसे आए हैं या फिर आपने कैश का बिल बनाया है, तो आप वो सेलेक्ट कर सकते हो और यहाँ से कर देना है आपको ओके। ओके कर देने के बाद इसका जो बिल का, इस बिल को आपको कर देना है सेव। सेव करके मैं आपके लिए दिखा देता हूँ। जैसे मैं इसका प्रिंट आउट निकाल के आपके लिए एक बार बता देता हूँ कि जैसे आप प्रिंट आउट निकालोगे तो ये जो Short narration आपने लिखा है ये बिल के प्रिंट आउट पे भी प्रिंट होके निकल रहा है। तो अगर आप चाहते हो ये जो आपने Short narration बनाया है ओनली आप Statement में चाहते हो कि मेरी जो Statement में निकालूंगा किसी भी पार्टी की, तो मुझे Statement में चाहिए, बिल के प्रिंट आउट पे नहीं चाहिए, तो आप इसको हटा सकते हो। इसको हटाने के लिए आपको क्या करना है, इसको हटाने के लिए आपको एडमिनिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है, कॉन्फ़िगरेशन पे आपको क्लिक करना है और यहाँ से इनवॉइस डॉक्यूमेंट्स प्रिंटिंग पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको स्टैंडर्ड सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ से कर देना है आपको एंटर। एंटर करने के बाद ये आपने ऑप्शनल फील्ड में ऐड किया था, तो यहाँ से ऑप्शनल फील्ड ट्रांसपोर्ट डिटेल्स जो ऑप्शन है इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो ऑप्शनल फील्ड वन इस पे टिक मार्क हो रखा है, तो यहाँ से इसको आपको टिक मार्क हटा देना है। इसके बाद कर देना है यस। इसके बाद आपको कर देना है यहाँ से सेव कर देना है। अब दोबारा से मैं प्रिंट आउट प्रीव्यू करके आपके लिए बता देता हूँ। जैसे मैं इस पार्टी का प्रिंट आउट चेक करता हूँ तो मेरे पास जो लिखा हुआ था वो यहाँ से हट चुका है। आपका जो मेन अपने जो सब्सक्राइबर का क्वेश्चन था कि जो इस पार्टी का Statement निकालेंगे, यानी अल्ट और एल मैंने किया और यहाँ पे जो इसका कंपनी का जो डिफ़ॉल्ट जो फॉर्मेट आता है स्टैंडर्ड आता है, इसको मैं चेक करके आपके लिए बता देता हूँ कि इसमें एक Short narration का कोई भी ऑप्शन नहीं आ रहा है। और यहाँ पे जो short narration and long narration जो आता है ये ओनली किसका आता है, Short narration. आप जो किसी पार्टी के एंट्री करते हो तो एंट्री करते टाइम पे वहाँ पे short narration and long narration का जो ऑप्शन आता है ये इसी का ही ऑप्शन है। ऑप्शनल फील्ड का जो अपन ने किया था वो मैंने उसका फॉर्मेट अलग से बना रखा है, वो मैं आपके लिए बता देता हूँ कि यहाँ Short narration का मैंने अलग से मैंने फॉर्मेट क्रिएट किया है।
इसके बाद जैसे मैं इसमें देखता हूँ, मैंने दो कंप्यूटर यहाँ पे लिखा था। अगर मैं इसमें और भी अगर वर्ड ऐड करना चाहता हूँ तो मैं कर सकता हूँ, लेकिन मैंने दो कंप्यूटर इसमें लिखा था। आप जो भी ऐड करना चाहते हो आपके हिसाब से एंटर कर सकते हो। और इसका प्रिंट आउट आपको कैसे निकालना है ये भी मैं आपके लिए बता देता हूँ। नॉर्मल जो आप प्रिंट आउट निकालते हो तो आप यहाँ से अल्ट पी प्रेस करते हो, यहाँ से फ्रॉम बिजी करते हो और यहाँ से प्रीव्यू पे जैसे मैं एक बार क्लिक करके आपके लिए बता देता हूँ कि इस तरीके से आप प्रिंट आउट निकालते हो तो यहाँ पे Short narration का जो नया कॉलम क्रिएट किया था वो नहीं आएगा। अगर आप चाहते हो कि Short narration का जो ये ऑप्शन आपने बनाया है इसका प्रिंट आउट अगर आप चाहते हो, पार्टी का Statement निकालना चाहते हो, तो यहाँ से आपको अल्ट और पी आपको प्रेस करना है। यस it from grid पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो यहाँ से आपको ओके कर देना है। ओके कर देने के बाद यहाँ से प्रीव्यू पे आपको क्लिक कर देना है। तो आपका जो Statement है यानी पार्टी का जो Statement है सेल्स इनवॉइस में आपने जो ऐड किया था वो आपके सामने प्रिंट होके निकल जाएगा। और ये जो इसमें मैंने ऐड नहीं कर रखा है, ओनली ये आपके लिए चेक कराने के लिए मैंने इसमें ऐड किया है। तो आपके जो भी डिटेल्स है वो आप चेक कर सकते हो, जो भी ऐड करोगे वो प्रिंट आउट होके निकल जाएगा। तो इस तरीके से आप अपने सेल्स इनवॉइस में Short narration का ऑप्शन अनेबल कर सकते हो और इस तरीके से उसका प्रिंट आउट निकाल सकते हो। दोस्तों, अगर आप Whatsup Group Join होते हो तो एक बार आपको ज़रूर ध्यान रखना है, जैसे Whatsup Group Join कर रहे हो या फिर आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर रहे हो तो इसका जो मैंने जो फॉर्मेट बनाया है ये मैं आपके लिए Whatsup Group पे शेयर कर दूंगा और टेलीग्राम ग्रुप पे शेयर कर दूंगा। वहाँ से आप Download करके और इसका इस्तेमाल कर सकते हो कि दोस्तों ये जो नया फॉर्मेट आपको बनाना है वो किस तरीके से आपको बनाना है। जैसे ही आप स्टैंडर्ड जो फॉर्मेट सेलेक्ट करोगे, यहाँ पे आपको एफ टू प्रेस करना है। एफ टू प्रेस करने के बाद आपका जो डैशबोर्ड है इस तरीके से नज़र आएगा। यहाँ पे आपको Customise Column पे सेलेक्ट करना है। जैसे ही आप इस पे सेलेक्ट करोगे तो यहाँ पे आपको Short narration एंटर कर देना है। Short narration मैंने एंटर कर दिया है, इसका ऑलरेडी मैंने बना रखा है तो मैं इसके, अ, वन टू थ्री एंटर कर देता हूँ। इसका जो फॉर्मेट है Short narration वन टू थ्री। इसके बाद एंटर करना है। एंटर करने के बाद यहाँ से आपको Add न्यू कॉलम पे आपको क्लिक करना है। Short narration आपको एंटर कर देना है। इसके बाद एंटर करना है। अब इसको जो Short narration का जो कॉलम रहेगा वो कहाँ पे रहेगा, किसके बाद रहेगा, यानी एफ सेवन के बाद आपको Short narration का कॉलम चाहिए तो यहाँ से आपको Add after F seven यहाँ पे जो लिखा हुआ है आपको यहाँ पे एंटर कर देना है। और ये जो कॉलम चाहिए आपको टेक्स्ट में चाहिए तो यहाँ पे टेक्स्ट सेलेक्ट कर लेना है। और इसके बाद इसमें लेफ़्ट राइट सेंटर जो जैसा भी रखना चाहो आपको लेफ़्ट रखना है। इसके बाद इसकी साइज़ रख सकते हो कि इसकी जो साइज़ रहेगी वो क्या रहेगी, कितने फ़ॉन्ट की इसकी साइज़ रहेगी, तो आप इस हिसाब से रख सकते हो कि चालीस है कि पैंतालीस, जो भी आप आपके हिसाब से सेट कर सकते हो। यहाँ पे कैटेगरीज पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप कैटेगरी पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको अकाउंटिंग वाउचर हेडर पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको फील्ड पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे जो आपका ऑप्शन है वाउचर हेडर पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे जो आपके सामने ये डिटेल जो आ रही है इसमें से आपको सेलेक्ट करना है ऑप्शनल फील्ड वन जो लिखा हुआ है ये आपको सेलेक्ट करना है। डबल क्लिक करते ही ये सेलेक्ट हो जाएगा। इसके बाद यहाँ से सेव फील्ड पे आपको क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको सेव फॉर्मेट पे आपको क्लिक कर देना है। इस पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तो ये आपका फॉर्मेट बन के तैयार हो चुका है। अब मैं स्केप करता हूँ और ये जो नया फॉर्मेट जो बनाया है इसमें एक बार मैं आपके लिए चेक करके बता देता हूँ। मैंने जो नया फॉर्मेट क्रिएट किया है इस पर यहाँ पे मैं F2 कर देता हूँ। F2 जैसे ही करूँगा अब आप डिटेल देख पा रहे हो कि जो मैंने पहले जो फॉर्मेट बनाया था इसका जैसा ही फॉर्मेट बन चुका है। और इस तरीके से आप अपना फॉर्मेट तैयार कर सकते हो। इस Statement का जैसे आप प्रिंट आउट निकालोगे तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ से प्रिंट हॉरिजॉन्टल लाइन बिटवीन पे आपको क्लिक कर देना है ताकि आपके ये बॉक्स में आएगा तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। यहाँ से ओके कर देना है। ओके करने के बाद जैसे प्रिंट प्रीव्यू आप चेक करोगे तो इस तरीके से बन के आ जाएगा। जो मैंने नेक्स्ट जो फॉर्मेट बताया था आपके लिए वो मैंने ऑलरेडी बना रखा था। अगर फॉर्मेट बनाने में आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। इस तरीके से आपको फॉर्मेट तैयार करना है। और मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, जो भी लोग Whatsup group and Telegram group में ज्वाइन हुए हैं उन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको नई वीडियो के Notifiction मिलते रहेंगे। और आप Busy Software से रिलेटेड आपकी जो भी क्वेरी है वो आप Whatsup Group पे शेयर कर सकते हो और आपका कोई टॉपिक है तो वो भी आप शेयर कर सकते हो, उस पर मैं वीडियो आपके लिए बना दूंगा। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए दिल से धन्यवाद। Thank you.